Hey guys welcome back to another video. आज हम लोग लेकर आए हैं हिंदी की एक वीडियो, मतलब ये I guess part two होने वाला है इस वीडियो का। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जिन जिन लोगों को नहीं पता, फिजिक्स का पेपर हो चुका था, बोल नहीं सकता हूँ गाइस, तो लिख के बता रहा हूँ आप लोगों को, मतलब कि यूट्यूब पर बोलने की परमिशन नहीं होती, क्योंकि वो लोग जो करते हाँ, वो लोग सेंस कर लेते हैं वीडियोस को, तो वो लोग टेक डाउन करवा देते हैं वीडियोस को स्ट्राइक मार के। तो इसीलिए आप लोगों के लिए मैं बोल रहा हूँ कि जल्दी से जाकर ज्वाइन हो जाओ व्हाट्सअप ग्रुप में, लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स। और मैं आप लोगों को अच्छे अच्छे कमेंट करने कि पेपर कैसा बना, और जो क्वेश्चंस मैंने मैं यहाँ पर बोलूँ आप लोगों को करने को, मतलब कि आप लोगों को कॉमेंट बॉक्स में करने, तो आप लोग उन क्वेश्चंस को कॉमेंट बॉक्स में आंसर दिया करो, ठीक है। और पूरी वीडियो देख लिया करो, तो हैशटैग toppers solution कमेंट जरूर करना। जैसे कि ये सभी आप लोगों के क्वेश्चन मैंने पार्ट वन में करा दिए थे। आदिकाल के कवि थे हमारे चंद बरदाई, कवि ने ईश्वर माना है एक, कृष्ण को अपना पति मानती थी मीरा भाई, और नमक का दरोगा 1934 में हुई थी। भारत शब्द संस्कृत से आया है। लता मंगेशकर के पिता का नाम दीनानाथ था। बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया था। फिर भक्ति शाखा के ज्ञान मार्गी शाखा के प्रमुख कवि थे कबीरदास। कबीर के अनुसार ईश्वर एक है। वे आंखें कवि में तो कथा का चित्रण करता है, तो इसमें आप लोगों को आ, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। मियां नसरुद्दीन छप्पन प्रकार की रोटियां बना लेते थे। पंडित आलोपी दीन धन का पर अखंड विश्वास रखते थे। लता मंगेशकर के पिता का नाम दीनानाथ मंगेशकर था। फिर कुई की खुदाई क्या कहला का काम कहलाता है, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। फिर है पद्मावत किसकी रचना है, तो जायसी की, जयशंकर जाय जायसी, उनका नाम आप लोग पूरा कमेंट में कीजिएगा, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, ठीक है। तो फिर कबीर ने संसार को क्या कहा है, कबीर ने संसार को मतवाला कहा है। ओ सॉरी, कबीर ने तो अपने आप को मतवाला कहा था, संसार को क्या कहा था कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मीरा के प्रति मतलब मीरा कृष्ण को अपनी भक्ति के से मतना चाहती थी। फिर है फिर दूसरी बार लॉर्ड कर्नन भारत आने से क्यों कौन प्रसन्न ना था, कौन प्रसन्न ना था, इसका आंसर बताना है। फिर मियाँ नसरुद्दीन कितने प्रकार की रोटियाँ बना लेते थे, छप्पन प्रकार की। फिर आप लोगों का लोकगीत लता मंगेशकर का मुख्य मार्ग मतलब लोकप्रियता माने का मुख्य मार्ग था गायन का, ठीक है। फिर है आप लोगों का यहाँ पर धरातल में बहने वाले पानी को क्या कहते हैं, इसका आंसर बताइए। फिर ज्ञान मार्गी शाखा, तो इसमें आप लोगों के कौन आते हैं, सूरदास नहीं आते। तो फिर आते हैं आप लोगों के इनके मैचिंग के, जैसा कि आपको आंसर पता है, इनका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना, इनको आंसर ढूंढना थोड़ी मुश्किल हो जाता है, ओके। फिर आते हैं हमारे सत्य असत्य, सत्य असत्य की पहचान कीजिए, तो ये छः नंबर के होते हैं। जयशंकर जय छायावादी थे। कबीर के अनुसार सभी जी की जीव एक ज्योति से प्रसारित थे। और मीरा का दाम्पत्य जीवन सुखी नहीं बीता। मियाँ नसरुद्दीन पाँच हजारी सिर में हिलाए, पाँच हजारी अंदाज में सिर हिलाए। फिर है हमारा आंसर क्वेश्चन फाइव थी, लॉर्ड कर्नन के शासनकाल में का अंत अति ही सुखद था, तो जी नहीं।
फिर लता के गाने के कारण रस विशेष प्रश्नावली रीत की से व्यक्त होता था, हाँ सत्य। फिर है मानव शरीर का निर्माण किन पांच तत्वों से होता है? तो इसका आंसर है अग्नि, वायु, धूल, पृथ्वी और आकाश, इनसे होता है, ठीक है। पानी से भी होता है, मतलब पानी भी होता है इसमें आप लोगों का। कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, इसके सार्थक, इसके समर्थन में उन्होंने क्या तर्क दिए? तो जैसे कि एनसीईआरटी का सवाल है, ठीक है। मीरा किसे अपना पति मानती थी? मीरा कृष्ण जी को अपना पति मानती थी। भक्तिकालीन ज्ञान मार्गी शाखा में कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया? तो ब्रज भाषा और अवधी भाषा का प्रयोग किया गया, ठीक है। और मीराबाई ने राजस्थानी प्लस अवधी भाषा का प्रयोग किया था। फिर प्रगतिवाद की दो विशेषताएं बतानी है, प्रवृत्तियां बता सकती हैं आप लोग। तिलक को दो कवि एवं उनकी एक एक रचनाएं बतानी है। ती काल लिखा है यहाँ पर आप लोगों का, भक्ति काल है। मैं वही मैं सोचूं तिलक क्यों लिखा रखा है यहाँ पे, तो, तो भक्ति काल है, भक्ति काल, ठीक है, भक्ति काल लिखा हुआ है यहाँ पर, वो थोड़ा इरेज हो गया होगा, क्या पता एडिटर से। फिर नौकरी में आप लोगों का ओह को ओहदे का ध्यान मत दो, यह तो पीर का मजार है, यह कथन किसका था? तो यह कथन आप लोग बता सकता हूँ, मैं बताऊँगा। मुंशी बंशीधर थे, मुंशी बंशीधर उनके किसी रिलेटिव का था। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए बता ही देता हूँ, उनके पिता का था, ठीक है। फिर है आप लोगों का मियाँ नसरुद्दीन कौन सी बात से आपको अच्छी नहीं लगी, कौन सी बातें आपको अच्छी नहीं लगी, मतलब कौन कौन सी बातें आपको अच्छी लगी और कौन कौन सी बातें अच्छी लगी। तो एक तो उनका बीड़ी पीने का अंदाज आंसर में ऐसा लिखा हुआ है आप लोग, ठीक है, इस प्रकार से कुछ इस प्रकार से बता सकते हैं उनके जवाब देने का तरीका। फिर है आप लोगों को इस प्रकार से एक क्वेश्चन हो गए, ग्यारह क्वेश्चन हो गए, ये बारह क्वेश्चन और ये तेरह रस की परिभाषा देना है उदाहरण सहित, वीर रस का उदाहरण सहित परिभाषा करनी है। दो नंबर में आप लोगों के ये सवाल पूछे जाएंगे। और जी हाँ दोस्तों, आप लोग मैंने देखा रहा है कि आप लोग ज्वाइन नहीं हो रहे व्हाट्सअप ग्रुप में, क्योंकि जो अभी हमारा जो ग्रुप था वो पहला वाला तो वो फुल हो गया है। जल्दी से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आप लोगों का वहाँ पर रियल, जी हाँ बिल्कुल टोटली रियल रियल, आप लोगों को विश्वास नहीं होगा, आप लोग ज्वाइन करेंगे और आप लोग जब फिजिक्स का पेपर देखेंगे उसकी टाइमिंग देखेंगे कि वो कब अपलोड हुआ था, तो आपको पछतावा होगा कि हमने पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। जिन्होंने ज्वाइन कर रखा था उनके लिए तो एकदम बल्ले बल्ले हो गई थी, एक हिसाब से हम कह सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर आता है पिता कवि को सोने पर सुहागा क्यों कहा करते थे। अब किसके पिता कहते थे? तो वो भवानी, भवानी प्रसाद मिश्र के पिता सोने पर सुहागा कहते थे। उनको क्यों कहते थे? आ, इसका आंसर आप लोग बताएं, इसका आंसर मैं ही बताऊंगा, आ, वो भी नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो में बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। और कबीर अथवा मीरा के दो दो रचनाएँ तथा उनकी काव्यगत विशेषताएं बतानी है।
फिर प्रेमचंद तथा शेखर जोशी की साहित्यिक परिचय निम्न बिंदुओं के आधार पर देने हैं, ठीक है। निम्न बिंदुओं के आधार पर वो बिंदु इरेज हो चुके हैं। हाँ तो चलिए अब आते हैं ते अठारहवां वाला। नीचे अपठित गद्यांश दिया हुआ है, इसको पढ़ना है, और ये पद्यांश दिया हुआ है, इसको पढ़ के आप लोगों को आंसर देने। फिर उन्नीसवां वाला हो जाता है ये सवाल, और इसके बाद जो आप लोगों के बाकी के क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चन आप लोगों के नेक्स्ट वीडियो में आएंगे, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग सब कुछ तो अपलोड नहीं कर सकते हैं। तो मतलब पार्ट बाई पार्ट वीडियो आ रही हैं, जैसे आप लोगों को देख रहे होंगे यहाँ पे पेज छः पेज है, ये पाँचवा पेज है, तो आगे का छठवां पेज आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में आएगा फुल सॉल्यूशन के साथ। इसलिए लाइक करना तो बनता है, व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करना बनता है, क्योंकि व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो आप लोगों ने अभी तक क्या किया, समझ रहे हो ना। व्हाट्सअप ग्रुप ही तो मेन चीज़ है, व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर लो, उसमें कोई फ़ायदा नहीं होती व्हाट्सअप ग्रुप में। आपको भी पता होगा व्हाट्सअप से पैसा नहीं मिलता है, हम लोग सिर्फ आपकी हेल्प करना चाहते हैं, सिर्फ आपकी हेल्प करना चाहते हैं, इसलिए आप लोगों से कह रहे हैं व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर लो।